Hello student, welcome to our YouTube channel. तो स्टडी विद GIRI Sisters में आप सभी का स्वागत है। और जैसे कि एट क्लास की तरफ से लाइफ साइंस के लिए एक रिक्वेस्ट आया था कि आप चैप्टर वन का क्वेश्चन आंसर आप प्रोवाइड करा दीजिए, तो मैं क्वेश्चन आंसर आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। बुक चाहे जो भी हो, क्वेश्चंस तो क्वेश्चंस होते हैं और ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, आप सभी क्वेश्चन को लर्न कर सकते हैं। तो बुक से ये मत समझिए, ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं और आप अच्छे से तैयारी करिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एमसीक्यू से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। जो फर्स्ट क्वेश्चन है ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, मैं हिंदी में एक्सप्लेन करते जाऊंगी तो ताकि दोनों जो मीडियम के बच्चे हैं उनको तकलीफ ना हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। Following which organ associated with excretion, कौन सा ऑर्गन ऐसा होता है जो उत्सर्जन क्रिया में पार्टिसिपेट करता है, भाग लेता है? तो राइट आंसर होगा किडनी, यहाँ पर टिक किया गया है, ये देखिए दिख रहा होगा आपके स्क्रीन पे, किडनी। दूसरा है which human cell is spindle shaped, spindle shape किसका होता है? तो मसल सेल का होता है, ठीक है, यहाँ राइट आंसर दिया गया है। और उसके बाद है chlorophyll, sorry brain of cell is, brain of cell यानी कि सेल का मस्तिष्क किसको कहा जाता है? तो वो न्यूक्लियस को कहा जाता है, ए नंबर होगा राइट। उसके बाद है fourth number, chlorophyll containing plastid is called, जिस लवक में क्लोरोफिल पाया जाता है या क्लोरोफिल होता है उसको क्या कहा जाता है? क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट या अमाइलोप्लास्ट, इसको कहा जाता है। राइट आंसर होगा क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। Power house of cell is, यानी कि सेल का पावर हाउस कहा जाता है वो कौन सा है? वो है राइट आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। सिक्स नंबर है कि which one is not bounded by membrane, कौन सा ऐसा है इनमें से जो जिनमें झिल्ली नहीं पाई जाती है, ठीक है। तो वो होगा राइट आंसर होगा राइबोसोम में किसी प्रकार की कोई झिल्ली, पारदर्शक झिल्ली कही या फिर किसी प्रकार का कोई झिल्ली नहीं पाया जाता है, यानी उसको घेरने के लिए जो झिल्लियाँ होती हैं वो नहीं है राइबोसोम में, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग very short type answers BSA में, यहाँ फिल फिलअप्स है। Structural and functional unit of life, यानी कि रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई जीवन की क्या है? तो वो है सेल, लिखा हुआ है आ, आपके यहाँ पर स्क्रीन पे सी ई एल एल यानी कोशिका, ठीक है। उसके बाद है one or more tissue combined to form, एक और एक से अधिक ऊतक मिलके क्या बनाते हैं? तो बनाते हैं ऑर्गन यानी अंग बनाते हैं, ठीक है, अंग बनाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि heart is associated with, heart किसके साथ जो किस इसका संबंध किस चीज़ के साथ है? तो इसका संबंध है संवहन के साथ, संवहन कर सकते हैं ना, सर्कुलेटरी, सर्कुलेटरी सिस्टम के साथ इसका संबंध है। Cell is, cell discovered by, cell को किसने खोज किया था, सेल की किसने यानी कोशिका की किसने खोज की थी? तो साइंटिस्ट का नाम था Robert Hooke. The smallest unit और unit of measurement is, smallest unit, unit जो इकाई है माप की, जो सबसे छोटी इकाई है वो है फर्मी। इसका वैल्यू होता है one by ten to the power fifteen. Angstrom इससे, अंगस्टन इससे ज़्यादा छोटा नहीं होता है, मीन्स कि अंगस्टन के से भी सबसे छोटा होता है फर्मी, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग ट्रू एंड फॉल्स पे। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है कि lysosome is called the protein fact, protein factory of cell. Lysosome को कोशिका का प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है, तो ये आंसर होगा, ये फॉल्स है, ये जो कथन है ये फॉल्स है, यानी ये गलत है। Plastid, plastid is called the suicidal bag, नहीं, प्लास्टिड यानी लवक को आत्मघाती थैली कहा जाता है, नहीं, ये फॉल्स है ये कथन। Cell wall is permeable, yes cell wall permeable होता है। और प्लाज्मा मेम्ब्रेन is living, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी लिविंग होता है, ये ट्रू है। Oxysome is present in mitochondria, yes mitochondria में ऑक्सीसोम प्रेजेंट होता है। Golgi complex is a secretory organ, Golgi complex जो होता है या गोल्गी बॉडी कहिए, क्या वो एक स्रावित अंग है? तो हाँ, ये कथन सही है। Unit of life is tissue, नहीं, unit of life is cell, ठीक है, तो ये कथन गलत है। Blood is a connective tissue, जो रक्त है वो संयोजी ऊतक है, तो ये कथन सही है। और plastid is the, plastid is the power house of cell, यानी कि लवक को क्या पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है? नहीं, ये कथन गलत है। और cristae present in mitochondria, yes mitochondria में क्रिस्टिया प्रेजेंट होता है। Single membrane bounded cell organelles is plastid, नहीं, ये कथन गलत है। Vacuoles are large in animal cell, vacuoles जो होते हैं वो एनिमल सेल में लार्ज नहीं होते हैं, वो प्लांट सेल में लार्ज होते हैं, बड़े होते हैं। Human RBC have no nucleus, नहीं, ये कथन सही है। Gene is present in chromosome, yes gene present होता है क्रोमोजोम में। और in water hyacinth is, hyacinth cells have air cavities, तो यस उन हाइसिंथ जो सेल होते हैं उनमें एयर कैविटीज पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग मैच करने के लिए कि match the statement of column A and column B.
अब यहाँ मैच करने के लिए है कि कॉलम ए के साथ कॉलम बी को किस तरह से मैच करना है। ये माइटोकॉन्ड्रिया के साथ माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। ये देखिए मैं यहाँ पर मैच कर रही हूँ आप लोग को, ये पावर हाउस ऑफ सेल, ठीक है। Ribosome is a protein factory, ribosome को प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। क्लोरोप्लास्ट को कुकिंग ऑफ यानी किचन ऑफ सेल कहा जाता है, ठीक है। और न्यूक्लियस को कहा जाता है ब्रेन ऑफ सेल, मस्तिष्क कहा जाता है। और chromosome, centrosome is present, centrosome flagella और सीलिया के फॉर्मेशन में सहायता करता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं, उसके बाद हम लोग आते हैं आपके इसमें कॉलम ए और कॉलम बी के साथ। तो स्किन का संबंध किसके साथ है? स्किन का संबंध है एपिथेलियम, एपिथेलियल टिश्यू के साथ। बोन का संबंध होता है कनेक्टिव टिश्यू के साथ, ठीक है। हार्ट का संबंध होता है मस्कुलर टिश्यू के साथ, ठीक है। और स्पाइनल कॉर्ड का संबंध होता है नर्वस टिश्यू के साथ, ठीक है। ये हो गया। नेक्स्ट आते हैं ये जो क्वेश्चन है उसके साथ, तो डीएनए का संबंध होता है, यहाँ मैंने मैच कर रखा है, यहाँ पे होगा नहीं, यहाँ देखती हूँ करके नहीं हो रहा है। तो डीएनए का जो संबंध होता है वो है आ, इसके साथ, इसको कहा जाता है क्रोमोजोम के साथ। Oxysome is present in mitochondria, deoxysome is present in Golgi apparatus या गोल्गी कॉम्प्लेक्स। क्लोरोफिल is, chlorophyll का संबंध होता है प्लास्टिक, यानी क्लोरोफिल is a plastid, और cellulose is a cell wall, ठीक है। इस तरह से हमने अभी इतना क्वेश्चन किया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे, आपके बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि वेरी शॉर्ट टाइप भी क्वेश्चंस हैं और थोड़े से फिर उसके बाद शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस हैं। I hope so कि आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे। आपका लाइक मुझे बताएगा कि आप लोग कितना इसको पसंद किए हैं और इसको जितना शेयर कर सकते हैं उतना करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके। और इसके बाद मैं तभी वीडियो लाऊंगी जब इस वीडियो पे लाइक मिलेगा मुझे, तो मुझे और व्यूज़ जाएंगे तो मुझे समझ में आएगा कि नहीं आपने इस वीडियो को बहुत पसंद किया है, तो मैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेके आऊँगी, ठीक है। तब तक हमारे इस चैनल को देखते रहिए और प्लीज़ शेयर ज़रूर करिए ताकि सभी बच्चों को ये इस चैनल के बारे में पता चले और इससे जो जितना हो सके वो लाभ ले सके, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.